PLASMA MEMBRANE की। What is plasma membrane, ठीक है। तो PLASMA MEMBRANE में हम लोग कुछ चीज़ें कवर करेंगे। तो PLASMA MEMBRANE में जो चीज़ें हम लोग आज बात करेंगे वो है जैसे कि आपका PLASMA MEMBRANE का जो है वो स्ट्रक्चर, PLASMA MEMBRANE का स्ट्रक्चर, स्ट्रक्चर, PLASMA MEMBRANE का जो है components, important components, important components, important components and plasma membrane का जो है function, function, function in terms of, in terms of, in terms of किसमें, in function in terms of जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, in terms of transport system, transport, transport system. तो अगर ब्रॉडली देखा जाए, ब्रॉडली टर्म में अगर मोटा मोटा देखा जाए तो ये हमारा जो है इम्पॉर्टेंट जो है, ये हमारा इसमें इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स जो है वो यही है, इम्पॉर्टेंट पॉइंट, इन्हीं चीज़ को हम लोग कवर करेंगे। ओके, क्योंकि जो इसका फंक्शन है ना वो टोटली ट्रांसपोर्ट सिस्टम पे है कि आपका जो है चाहे न्यूट्रिएंट हो, चाहे ऑक्सीजन हो, चाहे फ्लूइड मटेरियल हो, या कोई मेडिसिन हो, या कोई भी चीज़ हो, वो ट्रांसपोर्ट सिस्टम जो है कैसे काम करता है मेम्ब्रेन के बाहर। तो पहले हम इसके स्ट्रक्चर के बारे में देखते हैं। इसका जो स्ट्रक्चर है वो आ, आप कह सकते हैं कि जो उसका मेम्ब्रेन है सेल का, ये जैसे आपका सपोज करिए कि आपका ये सेल है, ये सेल जैसा कि हम जानते हैं ये सेल है आपका, और सेल के सेंटर में, सेल के सेंटर में आपको मालूम है न्यूक्लियस है, सेल के सेंटर में न्यूक्लियस है, सेल के सेंटर में आपका न्यूक्लियस है। उसके बाद आपका आता है जो लेयर है, ये ये लेयर है PLASMA MEMBRANE की, PLASMA MEMBRANE तो या CELL MEMBRANE, PLASMA MEMBRANE कहिए या CELL MEMBRANE कहिए, दोनों जो है एक ही चीज़ है। अब जब हम बात करते हैं यहाँ पे, अगर हम देखें PLASMA MEMBRANE को, तो PLASMA MEMBRANE जो है सबसे पहले तो PLASMA MEMBRANE जो है वो लिपिड बाई लेयर की बनी होती है, लिपिड की बनी होती है। एक्चुअली क्या है यहाँ पे PLASMA MEMBRANE जो है ना, जो दो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है लिपिड, लिपिड और लिपिड और प्रोटीन, लिपिड और प्रोटीन, लिपिड और प्रोटीन। ये सबसे इंपॉर्टेंट जो है इसके जो है मॉलिक्यूल है, लिपिड मॉलिक्यूल और प्रोटीन मॉलिक्यूल, ठीक है। कार्बोहाइड्रेट भी होता है लेकिन वो उसका परसेंटेज बहुत कम है।
तो ये लिपिड और प्रोटीन जो है एक्चुअली क्या है, जब इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप का इन्वेंशन हुआ, इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप, इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप, तो ये जो मेम्ब्रेन है PLASMA MEMBRANE, जिसको हम बोलते हैं PLASMA MEMBRANE, PLASMA MEMBRANE, ये जो मेम्ब्रेन है PLASMA MEMBRANE, ये जो मेम्ब्रेन है PLASMA MEMBRANE, और ये सेंटर पे न्यूक्लियस है। तो जब इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप हुआ तो हम लोगों ने देखा कि ये जो है इसकी डिटेल स्टडी किया गया और इस डिटेल स्टडी में ये देखा गया कि लिपिड और प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट ये इसमें जो है प्रेजेंट होता है। ठीक है। उसके बाद आरबीसीज केमिकल स्टडीज़ की हुई। इसकी कौन क्या स्टडी, केमिकल स्टडी। इसकी जब केमिकल स्टडी हुई ना, केमिकली स्टडी, केमिकल स्टडी, इस PLASMA MEMBRANE की बात कर रहा हूँ, केमिकल स्टडी, केमिकल स्टडी जब इसका किया गया किसमें, RBC, red blood cells, red blood cells जो है, red blood cells, red blood cells जो है, जब इसमें देखा गया तो इस रेड ब्लड सेल में जो है ये देखा गया कि एक हिस्सा, मेम्ब्रेन की बात कर रहा हूँ, ये मेम्ब्रेन, ठीक है, इस मेम्ब्रेन का जो है जो एक पार्ट है देखा गया दो का है। एक तो हमने बताया कि लिपिड, ये क्या है, लिपिड, लिपिड एंड एक हिस्सा देखा प्रोटीन, प्रोटीन। तो इसमें जो है एनसीईआरटी में लिखा हुआ है कि जो लिपिड और प्रोटीन का जो रेशियो है वो है fifty two ratio forty, fifty two ratio forty, ठीक है। और इसके बाद जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो जो ये PLASMA MEMBRANE है ना, PLASMA MEMBRANE, ये स्ट्रक्चरली अगर इसका स्ट्रक्चर देखा जाए PLASMA MEMBRANE का, PLASMA MEMBRANE का, तो ऑलमोस्ट एक ही जैसा है सब में, सब में एक ही जैसा है, सब में एक ही जैसा है। और ये जो लिविंग ऑर्गेनिज्म होते हैं ना, लिविंग ऑर्गेनिज्म, लिविंग ऑर्गेनिज्म, इन लिविंग ऑर्गेनिज्म में PLASMA MEMBRANE जो है ये होगा तभी वो लिविंग ऑर्गेनिज्म कहलाएगा, तभी वो लिविंग ऑर्गेनिज्म कहलाएगा। इसीलिए इसको बोलते हैं this is absolute requirement, absolute requirement, absolute requirement.
किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म का एब्सोल्यूट रिक्वायरमेंट है कि वो PLASMA MEMBRANE होगा ही होगा, अगर वो लिविंग ऑर्गेनिज्म है तो, लिविंग ऑर्गेनिज्म है तो वो PLASMA MEMBRANE होगा होगा। अब इसको जो बेस्ट मॉडल जो है, अगर हम बात करें बेस्ट मॉडल, अगर इसका जो मॉडल है, कहते हैं कि जो है इसका जो मॉडल है, पता है इसको बहुत ही एक कॉमन नेम है जो अक्सर लोग जानते हैं, उसको बोलते हैं फ्लूइड मोज़ेक मॉडल। क्या बोलते हैं? Fluid, fluid, fluid mosaic, mosaic model, fluid mosaic model, जो सिंगर एंड निकोलसन ने, सिंगर एंड निकोलसन ने, निकोलसन ने 1972 में, अ, इसको जो है, इस मॉडल का जो है इन्होंने डिस्कवर किया था, बताया था, जिसमें इन्होंने कहा था जो, जो फ्लूइड वाला पार्ट है, जो फ्लूइड वाला पार्ट है, फ्लूइड वाला पार्ट, ये, ये फ्लूइड का मतलब होता है लिपिड, और इस मोज़ेक का जो है, ये जो मोज़ेक है इसका मतलब होता है प्रोटीन, तो प्रोटीन। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो आपकी मेम्ब्रेन है, बेसिकली जो आपकी PLASMA MEMBRANE है, ये plasma membrane, plasma membrane actually ये लिपिड बाई लेयर है, lipid bilayer associated with, associated with proteins, associated with proteins, associated with proteins, proteins, ठीक है। तो हमने अभी क्या देखा, हमको स्ट्रक्चर, कंपोनेंट, फंक्शन और ट्रांसपोर्ट सिस्टम पढ़ना है। तो ये PLASMA MEMBRANE, ये सेल है, ये PLASMA MEMBRANE है। इस PLASMA MEMBRANE को सबसे पहले इसके जो हिस्से हैं इसमें लिपिड और प्रोटीन सबसे ज़्यादा पाया जाता है। केमिकल स्टडी इसको आरबीसी में किया गया, जब केमिकल स्टडीज की आरबीसी में किया गया तो देखा गया कि लिपिड जो है, ये लिपिड फोर्टी, फिफ्टी टू है, रेस्ट टू और फोर्टी परसेंट जो है प्रोटीन पाया जाता है। कार्बोहाइड्रेट होता है लेकिन बहुत कम परसेंटेज में, मैं बाद में बताऊंगा, कंफ्यूजन नहीं करना है, ठीक है। तो इसका मतलब जो यहाँ पे जो मेजर पार्ट हुआ वो lipid, lipid and proteins, proteins and carbohydrate, जो कि हम बाद में पढ़ेंगे, बहुत कम परसेंटेज में होता है। लिपिड बाइलेयर, यहाँ पे एक चीज़ और ऐड करना चाहूँगा, इसमें कोलेस्ट्रॉल, कोलेस्ट्रॉल भी जो है इनके इंसर्टेड होता है, ठीक है। अब इसका मतलब, और ये PLASMA MEMBRANE जो है ना स्ट्रक्चरली ऑलमोस्ट सिमिलर होता है, और अगर कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है तो PLASMA MEMBRANE उसका एब्सोल्यूट रिक्वायरमेंट होता है।
फ्लूइड मोज़ेक मॉडल जो सिंगर निकोलसन ने 1972 में दिया था, फ्लूइड मोज़ेक मॉडल, जिसमें फ्लूइड का मतलब लिपिड पोर्शन, मोज़ेक का मतलब प्रोटीन पोर्शन। तो PLASMA MEMBRANE जो है बेसिकली, बेसिकली PLASMA MEMBRANE जो बना हुआ है वो lipid bilayer associated with proteins molecule in between the lipid bilayer, intercalated protein जो है उसके बीच में प्रोटीन धसे हुए पाए जाते हैं, धसे हुए पाए जाते हैं। अब ये तो आपका हो गया एक बैकग्राउंड जो बड़ा इंपॉर्टेंट था, ठीक है। और ये सारी चीज़ें जो है ये PLASMA MEMBRANE की कुछ कैरेक्टरिस्टिक थे, फीचर्स थे। अब हम लोग जो है ना PLASMA MEMBRANE बनाते हैं, एग्जैक्ट, एग्जैक्टली जो है मतलब PLASMA MEMBRANE आखिर क्या है वो बड़ा इंपॉर्टेंट है। PLASMA MEMBRANE हम बनाते हैं और फिर उस PLASMA MEMBRANE की जो है उसकी जो है खास बातें जो है, जो ग्रोथ से, सर्वाइवल से, और उसका जो स्ट्रक्चर है किस चीज़ को अलाउ करता है किसको अलाउ नहीं करता है, वो हम लोग जो है अब देखेंगे। तो एक्चुअली PLASMA MEMBRANE या सेल पढ़ने का जो मकसद है वो ये है कि विद ये जो मेम्ब्रेन होता है वो सेलेक्टिव परमेबल होता है। तो चलिए पहले मैं मेम्ब्रेन जो है वो बनाता हूँ। मेम्ब्रेन उसको ध्यान से देखते हैं मेम्ब्रेन का।
ये PLASMA MEMBRANE जो है ये इनफैक्ट ये पूरा का पूरा इसी तरह से सारा जो है PLASMA MEMBRANE आपका होता है। ये PLASMA MEMBRANE है, ठीक है, और इसके बाद जो है ये लिपिड बाईलेयर, तो मैं इसी को बताऊंगा। ये इसका स्ट्रक्चर है, ये स्ट्रक्चर ये इस तरह चारों तरफ होता है, ठीक है। सबसे पहले जो, अ, इसका सबसे इम्पोर्टेंट जो पॉइंट है वो ये है, ये जो लिपिड बाईलेयर, ये क्या है? ये lipid bilayer, lipid bilayer actually जो PLASMA MEMBRANE की खास बात जो मुझे लगती है, जो ये PLASMA MEMBRANE है ना, ये मोबाइल है, मोबाइल मूव करता है, मोबाइल ये ऐसे मूव करता है, लेटरल मूवमेंट्स होते हैं इसके। इसके क्या होते हैं, जो सबसे पहला पॉइंट जो होता है वो आपका जो है कि जो PLASMA MEMBRANE है, ठीक है, वो मोबाइल है, मोबाइल है, मोबाइल जिसको हम लोग जो लिख के आता है lateral movements, lateral movements, lateral movements, lateral movements क्या बोलते हैं उसको हम लोग, लेटरल मूवमेंट्स बोलते हैं। और लेटरल मूवमेंट्स का मतलब कि ये इधर और इधर स्लिप करता है, साइड बाय साइड। क्या करता है? स्लिप, साइड बाय साइड, आप कहते हैं स्लिप साइड बाय साइड। इससे फायदा क्या है, इससे हमें प्रॉफिट क्या है, इससे एडवांटेज क्या है? सबसे पहली बात यह कि इसका एडवांटेज इसलिए है कि अगर आपको ये PLASMA MEMBRANE अगर सपोज करिए रप्चर कर जाता है, होल बन जाता है यहाँ से यहाँ, तो ये जो मूव करता है ना, तो फिर से ये PLASMA MEMBRANE जो है यहाँ से फिर से सिंथेसाइज कर लेता है, सिंथेसाइज कर लेता है। इसीलिए जो PLASMA MEMBRANE को जो है ना, इसकी जो एक खास बात यह है, membrane biogenesis, membrane biogenesis, membrane मतलब ये मेम्ब्रेन सिंथेसाइज कर लेता है, बायोजेनेसिस, बायोजेनेसिस सिंथेसाइज कर लेता है, सबसे बड़ी बात यह है। अब इसको आप ध्यान से देखो तो ये, ये मेम्ब्रेन का आउटर लीफलेट है, आउटर लीफलेट क्या है, आउटर लीफलेट, लीफलेट। ये मेम्ब्रेन का इनर लीफलेट है, inner part, inner leaflet, inner leaflet. ये एक्सटर्नल पार्ट और ये इंटरनल पार्ट है, आपको पता ही है। और सबसे खास बात यह है कि ये जो बाहर है, ये जो ये है, ये जो तीसरा पॉइंट जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपको बताऊं, जो लिपिड बाई लेयर है ना, लिपिड बाई लेयर वो एसिमेट्रिकल है, एसिमेट्रिकल, सिमेट्रिकल, एसिमेट्रिकल का मतलब ये हुआ दोस्तों कि जो फॉस्फोलिपिड इधर पाया जाता है, ज़रूरी नहीं है कि वही मात्रा में, उसी रेशियो में या वही टाइप का इनर अंदर भी पाया जाता है। आउटर फॉस्फोलिपिड अलग हो सकता है, इनर फॉस्फोलिपिड अलग हो सकता है, तो इसलिए एसिमेट्रिक कहते हैं। लेकिन जो एनसीईआरटी में दिया हुआ है कि ये फॉस्फोलिपिड है, फॉस्फोलिपिड, और ये फॉस्फोलिपिड में भी कौन सा कॉमनली जो कॉमन यूज होता है वो है फॉस्फोग्लिसराइड, फॉस्फोग्लिसराइड, फॉस्फोग्लिसराइड। ये सबसे इसका जो है, आ, इंपॉर्टेंट जो है ये एक, आ, ये एक फीचर है कि एसिमेट्रिक है और ये फास्फोग्लिसराइड है, ठीक है। बस इसमें एक चीज़ और मैं ऐड करना चाहूँगा, इसमें जो है एक बड़ी ख़ास बात है कि ये जो होता है ना, इसमें, इसमें दोस्तों कोलेस्ट्रॉल मॉलिक्यूल भी प्रेजेंट होता है। कोलेस्ट्रॉल मॉलिक्यूल, इसमें कोलेस्ट्रॉल मॉलिक्यूल प्रेजेंट होता है। कोलेस्ट्रॉल मॉलिक्यूल जिसको हाइड्रोक्सिल ग्रुप, हाइड्रोक्सिल ग्रुप, ये कोलेस्ट्रॉल मॉलिक्यूल जो है ना, ये मोटा मोटा जो है कोलेस्ट्रॉल मॉलिक्यूल मोटे मोटे जो है, जो पता ही है आपको, ये प्रेजेंट होता है। कोलेस्ट्रॉल मॉलिक्यूल, कोलेस्ट्रॉल मॉलिक्यूल इसमें कोलेस्ट्रॉल मॉलिक्यूल भी प्रेजेंट होता है, ठीक है। अब ये जो इसका मूवमेंट है आउटर इनर लीफलेट या बाहरी, और ये, ये एक दूसरे के एडजेसेंट होते हैं। ये क्या होते हैं, जो इसमें जो, अ, PLASMA MEMBRANE जो होता है वो एक दूसरे के एडजेसेंट होते हैं, अपोजिट। देखिए इसका ये, और इसका जो ये, ये हिस्सा, इसको दोस्तों हम लोग बोलते हैं हेड। ये क्या है हेड, यहाँ लिखता हूँ मैं, ये पोर्शन है हेड का, हेड, हेड है, हेड है, और ये पोर्शन है इसका टेल, ये पोर्शन है इसका टेल, ठीक है। अब अलग से कॉन्सेप्ट बताइए। हेड, हेड का जो होता है वो हाइड्रोफिलिक है, हाइड्रो, हाइड्रोफिलिक, हाइड्रोफिलिक है। टेल जो है हाइड्रोफोबिक, हाइड्रोफोबिक, फोबिक, हाइड्रोफोबिक। ये पोलर कहलाता, पोलर, ये हिस्सा पोलर क्योंकि इसमें फॉस्फेट जो है इसके हेड पे फॉस्फेट होता है। ये कहलाता है non polar, non polar, polar, non polar. Philic का मतलब होता है लविंग, वाटर लविंग, ये प्यार करता है वाटर से। फोबिया का मतलब होता है hate, I hate water, I fear from water, away from water, towards water and away from water. इसका मतलब क्या है, आखिर ये PLASMA MEMBRANE जो है ये क्यों इसका ओरिएंटेशन जो है ये हेड इधर की तरफ है, बाहर की तरफ है, और जो टेल है वो इन बिटवीन जो है सेंट्रल पोर्शन पे, सेंट्रल पोर्शन, सेंट्रल पोर्शन अगर आप देखें इसका सेंट्रल पोर्शन, इस सेंट्रल पोर्शन में जो है central portion of the plasma membrane, of the plasma membrane पे जो है ये जो है ये फैटी एसिड है, फैटी एसिड होता है जो कि लिपिड मॉलिक्यूल जो है फैटी एसिड है। ये जो है एक दूसरे की तरफ होते हैं। ऐसा क्यों होता है? वो इसलिए होता है क्योंकि सेल जो है वो किस में रहता है, सेल बाहर भी एक्वस इन्वायरमेंट है, एक्वस है, वाटर है, बाहर भी वाटर है, और सेल के अंदर भी वाटर है, सेल के अंदर भी वाटर है, सेल के अंदर भी वाटर है। तो ये वाटर, तो ये हाइड्रोफिलिक है तो वाटर लविंग है तो वो इधर होगा, और ये भी हाइड्रोफिलिक है तो बाहर की तरफ, तो इसका ओरिएंटेशन जो है हाइड्रोफिलिक, अ, वाटर की तरफ होता है, और हाइड्रोफोबिक जो होता है ये जो बीच का जो मॉलिक्यूल है अंदर वो एक दूसरे में जो जाके वो, अ, एक दूसरे की तरफ जो है वो रहते हैं। तो इसलिए हाइड्रोफोबिक जो होता है वो सेंट्रल एरिया में जाके ब-, बनाता है, और हाइड्रोफोबिक फिलिक होता है वो बाहर, और हाइड्रोफोबिक जो होता है वो ये, अ, they are adjacent to each other, they are adjacent to each other. तो इसका मतलब ये हुआ कि आपका जो है लिपिड बाइलेयर में, लिपिड में, लिपिड की अगर हम बात करें तो ये हाइड्रोफिलिक पार्ट आउटर होता है, हाइड्रोफिलिक ओरिएंटेशन, ओरिएंटेशन जो है, अगर हम ओरिएंटेशन की बात करें, ओरिएंटेशन, ओरिएंटेशन की बात करें अगर, ओरिएंटेशन स्ट्रक्चरली जो होता है वो हाइड्रोफोबिक एक पार्ट होता है, hydrophilic and hydrophobic, hydrophobic, phobic, और ये मोबाइल होते हैं, ठीक है, ये है। उसके बाद ये अब यहां से कॉन्सेप्ट आकर निकल के आता है कि ये क्या है, selective permeability, selective, selective permeability है बैरियर, सेलेक्टिव परमिएबिलिटी, ये कॉन्सेप्ट आता है यहां से। क्यों सेलेक्टिव परमिएबिलिटी? एक्चुअली होता क्या है कि अगर कोई मॉलिक्यूल चार्ज मॉलिक्यूल है, कोई चार्ज मॉलिक्यूल है, ठीक है, तो वो चार्ज मॉलिक्यूल अंदर नहीं आ पाएगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि अंदर जो होती है वो लिपिड की होती है, पूरा लिपिड का जो है ये जाम होता है, पूरा लिपिड मॉलिक्यूल होता है। तो जो अंदर कौन सा आएगा, जो लिपिड सॉल्युबल होगा, जो लिपिड, जो लिपिड सॉल्युबल, लिपिड में जो सॉल्युबल हो जाए, सॉल्युबल हो जाए या low molecular weight, low molecular weight, वही चीज जो है अंदर आ सकती है, बाहर से अंदर आ सकती है, अदरवाइज वो मॉलिक्यूल नहीं आ सकते हैं। बाकी मॉलिक्यूल जो लिपिड सॉल्युबल नहीं होगा वो मॉलिक्यूल नहीं आ पाएंगे, ठीक है। तो ये बैरियर जो है सेलेक्टिव परमिएबिलिटी है। तो, तो अब यहां से क्वेश्चन उठता है कि दोस्तों क्या ये लिपिड जो है, लिपिड, ठीक है, लिपिड जो है आपका, जो लिपिड सॉल्युबल होगा, जैसे थायरॉक्सिन है, आपको पता है थायरॉक्सिन, थायरॉक्सिन वो हार्मोन तो आ जाएगा अंदर, ठीक है। तो क्या जो लिपिड इनसॉल्युबल है, लिपिड इनसॉल्युबल या जो प्रोटीन पेप्टाइड है, सपोज करिए इंसुलिन है, इंसुलिन, क्या वो मेम्ब्रेन को क्रॉस नहीं कर पाएगा? क्या ऐसी बात है? तो नहीं, ऐसी बात नहीं है। क्यों? क्योंकि इसीलिए जो सेलेक्टिव परमेबिलिटी तो है, लेकिन मेम्ब्रेन के अंदर इसीलिए जो है प्रोटीन बनाया गया, प्रोटीन, प्रोटीन्स है, क्या है? प्रोटीन्स है। ये जो प्रोटीन्स होते हैं ना भाई, जो प्रोटीन्स होते हैं, ये जो प्रोटीन्स, ये जो प्रोटीन्स है, मैं यहाँ पे दिखाता हूँ आपको, जो ये लिपिड बाई लेयर जो है आपका, लिपिड बाई लेयर जो है, लिपिड, ये लिपिड बाई लेयर की जो है, ये आपको पता है कि ये लिपिड बाई लेयर है, ये लिपिड की बाई लेयर, इसके में जो है ना प्रोटीन इसलिए होते हैं क्योंकि प्रोटीन जो है ना इस तरह से चैनल बनाए रहते हैं, चैनल, ये चैनल बनाए रहते हैं, ठीक है। ये चैनल टाइप का होता है, टनल कहिए, चैनल, चैनल कहिए या टनल, टनल, टनल होते हैं। तो जो चार्ज मॉलिक्यूल होते हैं वो इसके ज़रिए, इसके ज़रिए जो होते हैं क्रॉस कर जाते हैं सेल के अंदर, क्रॉस कर जाते हैं सेल के अंदर। तो इसीलिए लिपिड की भी, अ, ये होता है और प्रोटीन का भी जो ये पाया जाता है। इसको मैं अभी बताऊंगा कितने तरह के, किस तरह के प्रोटीन होते हैं, लेकिन ये प्रोटीन का मकसद यही है कि जो है आपको ये चैनल जो है वो आपको प्रोवाइड करे और इसको जो है अंदर आने दे, ठीक है। उसके बाद दोस्तों जो एक सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट था, वो कॉन्सेप्ट है जो मैं आपको बताऊं, वो है फ्लूइडिटी, फ्लूइडिटी, फ्लूइडिटी जो हमने बताया था, फ्लूइडिटी कि लिपिड जो होता है वो मोबाइल होता है। लिपिड मेम्ब्रेन क्या होता है, मोबाइल होता है, ठीक है। तो जो इसका जो लेटरल मूवमेंट है, जो लेटरल मूवमेंट, लेटरल मूवमेंट जो कहता है, तो उस लेटरल मूवमेंट को ही हम लोग फ्लूइडिटी बोलते हैं, फ्लूइडिटी बोलते हैं। फ्लूइडिटी मतलब कि अगर सपोज करिए कि आपका मेम्ब्रेन रप्चर कर जाए या मेम्ब्रेन में कोई प्रॉब्लम हो जाए, तो उस मेम्ब्रेन में दोबारा वो सील हो जाता है। फ्लूइडिटी की वजह से क्या होता है, वो सील हो जाता है, सील हो जाता है, दोबारा रीसील, रीसील हो जाता है, दोबारा वो मेम्ब्रेन दोबारा जुड़ जाता है। वो किससे जुड़ता है, क्योंकि लेटरल मूवमेंट होता है, तो जिसको हम लोग बोलते हैं फ्लूइडिटी। क्या बोलते हैं, फ्लूइडिटी। अब फ्लूइडिटी जो है डिपेंड करता है कुछ चीज़ों पे। जो फ्लूइडिटी डिपेंड करता है वो होता है टेम्परेचर। टेम्परेचर दोस्तों, अगर आप टेम्परेचर बढ़ाएंगे, टेम्परेचर, अगर आप टेम्परेचर इंक्रीज करते हैं टेम्परेचर, तो उसकी जो फ्लूइडिटी है वो क्या हो जाती है, मेम्ब्रेन की इंक्रीज कर जाती है, मेम्ब्रेन की फ्लूइडिटी इंक्रीज कर जाती है। सबसे पहले तो ये है। लेकिन अगर हम कोलेस्ट्रॉल इसके अंदर मिलाते चले जाएं, कोलेस्ट्रॉल का कंटेंट अगर बढ़ा देंगे तो देख ठूसम ठास हो जाएगा, तो उसकी जो फ्लूइडिटी है ना वो डिक्रीज कर जाती है। अगर कोलेस्ट्रॉल जो है, कोलेस्ट्रॉल का जो है कॉन्सेंट्रेशन अगर बढ़ा दें तो फ्लूइडिटी डिक्रीज घट जाती है, घट जाती है। और जो आपका लिपिड बायलेयर का जो ये मेम्ब्रेन है, ये जो लिपिड होती है, ये बेसिकली जो है ज़्यादातर सेचुरेटेड होते हैं, सेचुरेटेड और, और अनसेचुरेटेड भी होते हैं, अनसेचुरेटेड, अनसेचुरेटेड होते हैं। लेकिन एनसीईआरटी में सिर्फ सेचुरेटेड लिखा हुआ है, सिर्फ सेचुरेटेड लिखा हुआ है। और लिपिड जो है सेचुरेटेड अनसेचुरेटेड का मतलब क्या हुआ कि अगर आपका ये लिपिड है, ये आपका सेचुरेटेड है, लेकिन अगर ये लिपिड ऐसे करके ऐसे अगर इसका लेग जो है ये टूटा हुआ है, लेग अगर टूटा हुआ है लेग, तो ये अनसेचुरेटेड कहलाएगा, अनसेचुरेटेड। तो अगर इसमें लिपिड में अनसेचुरेटेड लिपिड ज़्यादा होगा तो फ्लूइडिटी घट जाएगी। इसलिए जितना सेचुरेटेड लिपिड होगा, जितना ये टेल जो है, टेल का ये लेग दिए, उतना लेटरल मूवमेंट ज़्यादा होगा, उतनी ही उस, उसकी जो है उस मेम्ब्रेन की उतनी फ्लूइडिटी, मोर फ्लूइडिटी होगी, उस मेम्ब्रेन की मोर फ्लूइडिटी होगी, फ्लूइडिटी होगी। तो ये इंपॉर्टेंट जो है, आ, कुछ कॉन्सेप्ट थे related to plasma membrane and lipid bilayer की क्यों है इसका लिपिड बायलेयर, इसको क्यों कहा जाता है। अब जो हम लोग जो है बात करेंगे कि आखिर इसके अंदर जो है प्रोटीन का जो है क्या रोल है और प्रोटीन कहाँ कहाँ पे पाया जाता है, ये हम लोग आगे अब देखते हैं कि कैसे प्रोटीन और लिपिड का कॉम्बिनेशन बिन बन के कैसे सेलेक्टिव परमेबिलिटी होता है, और कैसे जो है उसके अंदर कितने तरह के प्रोटीन होते हैं, कैरियर होते हैं जो लिपिड को अंदर बाहर जो है किसी भी मॉलिक्यूल को अंदर से बाहर आने जाने का परमिशन देते हैं। तो ये बेसिकली जो लिपिड है ये दीवार है, दीवार, इस दीवार को क्रॉस करने के लिए इस अंदर बने हुए मटेरियल को कैसे क्रॉस करना है, इस पर कैसे काम करना है, वो हम लोग अब जो है देखेंगे। जो है आपका लिपिड, लिपिड और प्रोटीन, प्रोटीन और थोड़ा बहुत कार्बोहाइड्रेट, कार्बोहाइड्रेट, कार्बोहाइड्रेट होता है। इसको अगर आप देखेंगे तो मोर और लेस जो है, सपोज करिए ये आपका लिपिड जो है 50% एंड 47% एंड 3% होता है। कार्बोहाइड्रेट बहुत कम होता है, लिपिड और 47 और 3%। तो हमें जैसा पता है कि हम लोग को जो है, हम लोगों को जो ये लिपिड की जो लेयर है, इसमें, इसमें प्रोटीन की बात करेंगे। प्रोटीन, लिपिड की बात हमने कर लिया, अब प्रोटीन की बात करेंगे। तो एक्चुअली होता क्या है कि जो ये आपकी मेम्ब्रेन है, ये, ये जो आपकी मेम्ब्रेन है, ये जो आपकी मेम्ब्रेन है, lipid bilayer, lipid bilayer, lipid bilayer की जो मेम्ब्रेन है, इसमें प्रोटीन होते हैं, प्रोटीन। और प्रोटीन्स जो होते हैं वो डिपेंड करता है कि कहाँ पे है प्रोटीन, ये सबसे बड़ी बात है। अगर प्रोटीन है कोई, सपोज करिए वो प्रोटीन अगर ये आपका सरफेस पे है, अगर कोई प्रोटीन जो है आपका सरफेस पे है, सरफेस पे कोई प्रोटीन है आपका, सरफेस पे प्रोटीन है, ठीक है, चाहे इधर हो और चाहे इधर हो, सरफेस पे अगर आपकी कोई प्रोटीन है, ठीक है, अगर सरफेस पे है तो ऑफ कोर्स ये जो सरफेस पे प्रोटीन होगा तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे कि ये जो है आपका एक्सट्रिंसिक प्रोटीन है। कौन सा है? एक्सट्रिंसिक, ये आपका है extrinsic protein, extrinsic, extrinsic protein है ये, ठीक है। और ये भी एक्सट्रिंसिक प्रोटीन है क्योंकि ये इनर लीफलेट अंदर की तरफ जो है ये प्रोटीन है, तो उसको हम लोग बोलेंगे एक्सट्रिंसिक, या ये पेरीफेरी पे है, या periphery protein, peripheral, peripheral protein, peripheral protein, या इसको बोलेंगे पेरिफेरल भी कह सकते हैं इसको, पेरिफेरल प्रोटीन, पेरिफेरल प्रोटीन, ठीक है। उसके बाद हम लोग बात करते हैं कि कुछ प्रोटीन जो होती हैं, अब यहाँ से जब हम आगे बढ़ते हैं तो कुछ प्रोटीन्स जो होती हैं ना दोस्तों, कुछ प्रोटीन सपोज करिए यहाँ पे एम्बेडेड है, पार्शियल बरीड है, कुछ प्रोटीन्स जो हैं यहाँ पे, कुछ प्रोटीन्स जो है ना यहाँ पे आपका जो है ना, कुछ प्रोटीन्स यहाँ पे पार्शियल, पार्शियल पूरा नहीं, ये पार्शियल, ठीक है, ये है, ये आपका पार्शियल बरीड है अगर, ठीक है। सपोज करिए अगर वो प्रोटीन इधर है तो इधर जो है ऐसे यहाँ पे प्रोटीन जो है है आपका, ठीक है, पार्शियल अगर ये बरीड है, ठीक है, तो ये अंदर की तरफ है, अंदर, अंदर की तरफ है, तो ये जब दोस्तों अंदर की तरफ है तो ये प्रोटीन क्या कहलाएगी, इंट्रिंसिक प्रोटीन कहलाएगी। क्या कहलाएगी, इंट्रिंसिक प्रोटीन, इंट्रिंसिक अंदर की तरफ है, तो इसको हम लोग बोलते हैं ये इंट्रिंसिक प्रोटीन है अंदर की तरफ, इंट्रिंसिक, इंट्रिंसिक प्रोटीन जो कि, जो कि ये है इंट्रिंसिक प्रोटीन, इंट्रिंसिक प्रोटीन जो कि पार्शियली बरीड है, पार्शियली ध-, धसा हुआ है, पूरा नहीं, पार्शियली, पार्शियली जो है बरीड है, ठीक है। अब इसके बाद क्या होना चाहिए, अगर ये पेरिफेरी पे है, ये अंदर है, अगली जो प्रोटीन होनी चाहिए वो होनी चाहिए आपकी कि सपोज करिए कि ये प्रोटीन जो है वो थ्रू थ्रू मेम्ब्रेन है, थ्रू आउट द मेम्ब्रेन है, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ कि कोई भी प्रोटीन जो है आपकी, सपोज करिए आपकी प्रोटीन जो है ये प्रोटीन जो सबसे इंपॉर्टेंट प्रोटीन है, ये जो प्रोटीन है सपोज करिए ये क्या है, ये इंट्रिंसिक प्रोटीन है, ये क्या है, इंट्रिंसिक प्रोटीन है, इंट्रिंसिक प्रोटीन है, इंट्रिंसिक प्रोटीन है जो कंप्लीटली बरीड है, कंप्लीटली, कंप्लीटली बरीड है। और ये पूरी प्रोटीन जो है ना, जो पूरी इंट्रिंसिक, इसको हम बोलते हैं ट्रांस मेम्ब्रेन प्रोटीन। क्या बोलते हैं, ट्रांस मेम्ब्रेन, मेम्ब्रेन प्रोटीन, ये प्रोटीन इतनी अंदर धसी होती है कि इसको अगर निकालना हो तो डिटर्जेंट का इस्तेमाल किया जाता है, बगैर डिटर्जेंट के जो है इसको आप निकाल नहीं सकते। इसका जो है क्रूड मेथड है जो यूज़ करते हैं वॉश करने के लिए, ठीक है। तो इसका अगर एक्सट्रैक्शन करना हो, अगर इसको निकालना हो, एक्सट्रैक्शन करना हो, एक्सट्रैक्शन, तो उसके लिए क्रूड मेथड जो है, क्रूड मेथड जो है वो डिटर्जेंट का इस्तेमाल करना होगा, डिटर्जेंट का इस्तेमाल करना होता है। इसको बोलते हैं trans membrane protein, trans membrane protein. और ये जो इंट्रिंसिक प्रोटीन है इसको इंटीग्रल प्रोटीन भी बोलते हैं। इंटीग्रल, इंटीग्रल जो है इंटीग्रेटेड है, इंटीग्रल प्रोटीन, प्रोटीन बोलते हैं इसको। क्या बोलते हैं? इंटीग्रल प्रोटीन बोलते हैं। तो ये तीन तरह की जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रोटीन है, जो कि आपका जो है trans peripheral protein, intrinsic protein जो कि पार्शियल बरीड है, पार्शियल बरीड है ये, ये क्या है? पार्शियल बरीड है, पार्शियल बरीड है, पार्शियल बरीड है, ठीक है। ये आपका हो गया इंट्रिंसिक प्रोटीन, प्रोटीन्स हो गया। अब इसमें एक और जो इसमें होता है कि जो आपकी जो प्रोटीन्स हैं, प्रोटीन्स इसके साथ जो है ना कार्बोहाइड्रेट, आप देखोगे कार्बोहाइड्रेट मॉलिक्यूल भी जो होता है ना इसके साथ जुड़े होते हैं। Carbohydrate molecule, carbo sugar molecule, sugar molecule भी इसके साथ जुड़ा होता है, ठीक है। शुगर मॉलिक्यूल भी होता है इसके अंदर जो प्रोटीन है। तो अगर आपका सपोज करिए कि शुगर अगर है और वो प्रोटीन के साथ अटैच है, प्रोटीन के साथ जो है अगर अटैच है तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं? ग्लाइकोप्रोटीन, ग्लाइकोप्रोटीन, ग्लाइकोप्रोटीन। लेकिन अगर शुगर जो है आपका अटैच है किसके साथ? लिपिड के साथ, लिपिड मॉलिक्यूल के साथ अगर शुगर अटैच है लिपिड मॉलिक्यूल के साथ, ये लिपिड है, लिपिड बाईलेयर है, अगर इस लिपिड के साथ अगर शुगर मौजूद है, अगर शुगर जो है लिपिड के साथ अगर अटैच्ड है तो उसको क्या बोलेंगे? Glycolipid, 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 glycolipid. ये बड़ा सिंपल सा है कि आपकी एक प्रोटीन पेरिफेरी पे है, एक इंट्रिंसिक है जो पार्शियली बरीड है, दूसरा जो है ना पूरे मेम्ब्रेन पर रन कर रहा है, running throughout the membrane. क्या बोलते हैं? रनिंग throughout the membrane, throughout the membrane, जिसको इंटीग्रल प्रोटीन बोलते हैं, integral running throughout the membrane, जो कि इंट्रिंसिक प्रोटीन है, जो कि इंट्रिंसिक प्रोटीन है, इंट्रिंसिक प्रोटीन है। ये बड़ा जो है इंपॉर्टेंट जो है कॉन्सेप्ट है, ठीक है। तो ये तो आपके प्रोटीन्स हो गए आपके, ठीक है, प्रोटीन्स हो गए। उसके बाद जो कुछ इंपॉर्टेंट इसमें जो चैनल होते हैं, चैनल, चैनल होते हैं जो कि आपके जो है मॉलिक्यूल को अलाउ करता है अंदर आने के लिए, ठीक है। तो कुछ प्रोटीन्स जो होती हैं, कुछ प्रोटीन्स आपको बताऊं, जो इंटीग्रल प्रोटीन हो गया जो थ्रू आउट द मेम्ब्रेन है, इंट्रिंसिक प्रोटीन होता है। कुछ प्रोटीन्स होते हैं ना वो चैनल बनाते हैं, चैनल, कुछ प्रोटीन जो होते हैं वो चैनल बनाते हैं, चैनल, चैनल बनाते हैं, जो कि ये चैनल जो है अलाउ करता है आयंस आने के लिए। तो कई पेप्टाइड मिलके, कई पेप्टाइड प्रोटीन मिलके ये चैनल बनाते हैं, जिसकी वजह से वो आयंस जो होते हैं ना वो ट्रांसपोर्ट होते हैं। चैनल प्रोटीन्स वगैरह होती हैं जो ट्रांसपोर्ट होती हैं, ठीक है। कुछ प्रोटीन्स होते हैं वो कैरियर प्रोटीन्स कहलाते हैं, carrier proteins, carrier, carrier in the sense ये है कि ये प्रोटीन है, सपोज करिए, ठीक है, ये प्रोटीन इसमें जो है वो मॉलिक्यूल जो है इसके अंदर अटैच हो जाता है, इसके अंदर ये मॉलिक्यूल जो है कोई भी मॉलिक्यूल यहाँ पे अटैच हो जाता है, और इसको जो है ये फिर अपोजिट डायरेक्शन में अगर आप देखेंगे इसको रिवर्स आके, ये रिवर्स जो है आके, ये रिवर्स आके फिर जो है ये अंदर की तरफ ये मॉलिक्यूल को, ये जो मॉलिक्यूल है वो अंदर की तरफ, अंदर की तरफ आके इसको रिलीज़ कर देता है, रिलीज़ कर देता है, क्या कर देता है, रिलीज़ कर देता है, रिलीज़ कर देता है इसको। तो ये एक्चुअली कैरियर प्रोटीन की तरह काम करता है, कैरियर प्रोटीन, कैरियर प्रोटीन जो कि आपको, आप देखेंगे कैरियर प्रोटीन का बड़ा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है कि जब आपका कोई मॉलिक्यूल बाहर से अंदर लाना हो जो लिपिड में सॉल्युबल ना हो, तो ये कैरियर का काम करके इस, इस मॉलिक्यूल को, ये मॉलिक्यूल है, इस मॉलिक्यूल को अंदर जो है लेके चला आता है, इस पार्टिकल को अंदर लेके चला आता है। जैसे कि आपका ग्लूकोज हुआ, ग्लूकोज ट्रांसपोर्ट करना हो तो ये लेके अंदर की तरफ लेके चला आएगा, ठीक है। तो ये कैरियर की तरह काम करता है, कैरियर काम करता है जो बेसिकली फैसिलिटेड डिफ्यूजन में काम करता है, हम आगे पढ़ेंगे, ठीक है, कैरियर की तरह काम करता है। उसके बाद कुछ प्रोटीन्स जो होती हैं, ये प्रोटीन्स जो होती है ना वो आपका काम करता है ट्रांसपोर्ट में, ट्रांसपोर्ट में, ट्रांसपोर्ट में काम करता है। कुछ प्रोटीन्स होती हैं जो कि एंजाइम की तरह काम करती हैं, जो एंजाइमेटिक प्रोटीन होती हैं। सपोज करिए यहाँ पे एक जो है आपका प्रोटीन है, प्रोटीन है यहाँ पे एक आपका यहाँ पे प्रोटीन है, एक आपका यहाँ पे प्रोटीन है, जो आपका सपोज करिए कि ए प्लस बी कोई सबस्ट्रेट है, ए प्लस बी, उस ए प्लस बी को सी प्लस डी में कन्वर्ट करता है, तो सी प्लस डी में, तो ये क्या करता है, एंजाइमेटिक प्रोटीन है, एंजाइमेटिक, एंजाइम की तरह काम करता है, ठीक है। तो ये एंजाइमेटिक प्रोटीन होती है। एक जो बहुत इंपॉर्टेंट प्रोटीन है वो प्रोटीन है, आपको मैं बताऊं, लिंकर प्रोटीन कहलाती है, लिंकर। वो लिंकर प्रोटीन जो होती है, लिंकर प्रोटीन, वो इनफैक्ट जो होती है, ये जो लिंकर प्रोटीन्स होती हैं, लिंकर प्रोटीन्स, ये क्या करती हैं कि बाहर जो है ना, बाहर आपका क्या है, एक्स्ट्रा सेलुलर मैट्रिक्स है, एक्स्ट्रा सेलुलर मैट्रिक्स। तो सपोज करिए कि ये जो कोलेजन है, ये कोलेजन, यहाँ कोलेजन बाइंड करता है, यहाँ से कोलेजन बाइंड करता है, कोलेजन बाइंड करता है, और अंदर की तरफ आपको पता है एक्टिन होता है, साइटोस्केलेटन फिलामेंट। अंदर की तरफ जो होता है वो क्या होता है, एक्टिन, एक्टिन होता है, साइटोस्केलेटन फिलामेंट, एक्टिन, एक्टिन होता है, एक्टिन जिसको हम बोलते हैं cytoskeleton filament, filament, cytoskeleton filament. तो ये जो है, ये कुछ प्रोटीन्स ऐसी होती हैं जो ट्रांसपोर्ट में इस तरह के काम आती हैं। कोई चैनल बनाता है, कोई कैरियर का काम करता है, कोई एंजाइम का काम करता है, कोई लिंक करता है। तो इसीलिए इस प्रोटीन का नाम जो है, इसको हम लोग कहते हैं लिंकर प्रोटीन। ये कौन सी प्रोटीन है? Linker protein, linker protein, linker protein. अब ये डिफरेंट टाइप की प्रोटीन की वजह से ही जो है ना, ये जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जो डिफरेंट टाइप की प्रोटीन है, इसीलिए हम लोग PLASMA MEMBRANE को जो है ना, हम लोग एसिमेट्रिक कहते हैं। ये एसिमेट्रिक है, एसिमेट्रिक है, एसिमेट्रिक है, ठीक है। उसके बाद इलास्टिक होता है, इलास्टिक, और उसके बाद ये क्या होता है, semi, semi permeable, semi permeable, semi permeable, ठीक है। तो ये कॉन्सेप्ट इस तरह से आता है। तो ये आपकी कुछ प्रोटीन जो बाहर की तरफ है, पेरिफेरी एक्सटेंशन प्रोटीन, अंदर की तरफ इंट्रिंसिक प्रोटीन, बाहर कार्बो इंट्रिंसिक जो कि आपका ये थ्रू आउट द मेम्ब्रेन है, ट्रांस मेम्ब्रेन प्रोटीन, ठीक है। और ये चैनल है जो ट्रांसपोर्ट में हेल्प करता है। और शुगर ये बना के बनाता है ग्लाइकोप्रोटीन, और अगर लिपिड के साथ अटैच होता है तो ये कहलाता है ग्लाइकोलिपिड। और आपको बताऊं जो इसमें कुछ मॉलिक्यूल जो होते हैं, कुछ कहीं कहीं पे आपको बताऊं, कोलेस्ट्रॉल भी हमने बताया था, कुछ कुछ कहीं पे कोलेस्ट्रॉल भी जो है इसके अंदर इंटरकैलेटेड होते हैं, इंटरकैलेटेड होते हैं, इंटरकैलेटेड होते हैं कोलेस्ट्रॉल मॉलिक्यूल, कोलेस्ट्रॉल मॉलिक्यूल भी जो है इसके अंदर इंटरकैलेटेड होते हैं, इंटरकैलेटेड होते हैं। तो दोस्तों ये PLASMA MEMBRANE का जो है ना, इसके अंदर जो स्ट्रक्चर ये है, आपको पता है कि PLASMA MEMBRANE का जो है बेस्ट मॉडल किसको बोलते हैं, fluid mosaic model. Fluid means lipid, mosaic means protein, और सिंगर निकोलसन ने 1972 में दिया था। तो यही बेस्ट मॉडल माना जाता है। इसके बाद जब इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप आया तो इसकी स्टडी की गई, डिटेल स्टडी, तो उसमें lipid, cholesterol, protein, extrinsic protein, intrinsic protein, partial buried, completely buried, ये ट्रांसपोर्ट सिस्टम, तो ये सारी चीज़ें आई। और ये जो पूरी मेम्ब्रेन जो है ना, पूरी मेम्ब्रेन ये एक्चुअली इसको लेटरल मूवमेंट होता है, इसका लेटरल मूवमेंट, लेटरल मूवमेंट जिसको इस लेटरल मूवमेंट को हम लोग बोलते हैं फ्लूइडिटी, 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 इस लेटरल मूवमेंट को कहते हैं फ्लूइडिटी। इसीलिए दोस्त जो है ना, एसिमेट्रिक तो है ही है, इलास्टिक भी है, मूवेबल भी है, सेमी परमेबल है या सेलेक्टिव परमेबल है, हर चीज़ को अलाउ नहीं करता है, जो इसको चाहिए उस हिसाब से सिस्टम में प्रोटीन जो है धसे हुए हैं, बरीड है, प्रोटीन बरीड हुए हैं। तो ये आपकी जो है ना इंपॉर्टेंट जो है क्या बोलते हैं कि प्रोटीन कौन कौन सी पाई जाती है, किस तरह की प्रोटीन है, एक्सट्रिंसिक, इंट्रिंसिक, इस प्रोटीन का जो है ये, ये इंपॉर्टेंट पार्ट है, ठीक है। तो अब हो गया आपका लिपिड के बारे में जान लिए हम लोग, उसके बाद प्रोटीन के बारे में जान लिए, और जो कार्बोहाइड्रेट होता है वो इसके साथ कैसे अटैच होता है, ठीक है। ओके, अब नेक्स्ट चलते हैं हम लोग FINCTION, ठीक है, FINCTION की बात करेंगे हम लोग।
Function, ठीक है। सबसे पहले तो हम अगर हम देखें तो जो PLASMA MEMBRANE की जो एक ख़ास फीचर है, PLASMA MEMBRANE की एक ख़ास करेक्टरिस्टिक है, तो उसके हिसाब से इसका जो पहला पॉइंट आता है वो है ये हेल्प करता है सिक्रीशन में, सिक्रीशन, सिक्रीशन में, ठीक है। हेल्प क्या करता है? सिक्रीशन में, क्योंकि ये जो एक्चुअली जो आपका PLASMA MEMBRANE का जो FINCTION है वो क्या है, इसका जो नेचर है वो क्या है, नेचर, इसका नेचर जो है वो है फ्लूइड, फ्लूइड नेचर है। क्या है इसका, इसकी जो प्रॉपर्टी है, जो सबसे बड़ी प्रॉपर्टी जो है वो क्या है, फ्लूइड, फ्लूइड होता है, फ्लूइडिटी होती है, फ्लूइडिटी यानी कि फ्लूइड होता है जिसमें लेटरल मूवमेंट्स होते हैं, लेटरल, लेटरल मूवमेंट्स होते हैं, मूवमेंट्स होते हैं। तो सिक्रीशन का मतलब ये हुआ कि अगर आपका जो है सपोज करिए ये सेल है, ठीक है, सेल है, तो ये सेल जो है हेल्प करता है कि अगर कोई वेजिकल है इसके अंदर और इस वेजिकल के अंदर कोई हार्मोन है या इंसुलिन, इसको सिक्रीट करना हो, इसको सिक्रीट करना, तो ये बाहर जो है ये PLASMA MEMBRANE में फ्यूज़ होके ये जो है हेल्प करता है बाहर सिक्रीट करने में, सिक्रीट करने में, ठीक है। तो इसका एक प्रॉपर्टी जो है सबसे इंपॉर्टेंट क्या, सिक्रीशन, हेल्प करता है सिक्रीशन में, हेल्प करता है किसमें, सिक्रीशन में। क्या कंटेंट को सिक्रीशन में हेल्प करता है, हेल्प करता है सिक्रीशन में, ठीक है, हेल्प करता है सिक्रीशन, ये जो है बाहर की तरफ सिक्रीशन में हेल्प करता है, ठीक है, ठीक है। यानी कि इसका एक जो एक जो है वो है सिक्रीशन। दूसरा जो सबसे उसका वो होता है वो क्या होता है, सेल ग्रोथ। दूसरा जो है इसकी जो प्रॉपर्टी है वो है cell growth, cell growth, cell growth. क्योंकि जो सेल का साइज होता है, जब सेल जो है, एक सेल जो है, आपको बताऊं, जब एक सेल, एक सेल जो है PLASMA MEMBRANE की तो जो एरिया वो तो सेम है, एक सेल डिवाइड होता है दो में, दो में, तो ऑफ कोर्स ये जो मेम्ब्रेन है लिपिड बाइलेयर, उसका सरफेस एरिया धीरे धीरे बढ़ता बढ़ता चला जाता है, लिपिड का जो है स्ट्रक्चर बढ़ता चला जाता है, तभी तो एक जो है वो डिवाइड होता है दो में, यानी कि धीरे धीरे जो है सेल की ग्रोथ होके ये नॉर्मल साइज में आ जाता है, सेल की ग्रोथ होके नॉर्मल साइज में आ जाता है। तो यहीं से आपको निकल के आता है कि इसकी जो जब एक सेल या डिवाइड होता है तो एक से दो सेल में, तो मेम्ब्रेन जो होती है वो धीरे धीरे उसकी बढ़ती चली जाती है लिपिड बाई लेयर, यानी कि इसमें हेल्प करता है। तो इसीलिए इसका तीसरा पॉइंट जो है कि सेल ग्रोथ के साथ साथ जो है सेल डिवीजन में भी हेल्प करता है, सेल डिवीजन में भी हेल्प करता है, सेल डिवीजन में हेल्प करता है, सेल डिवीजन में हेल्प करता है। उसके बाद आपने देखा होगा कि जो सेल है वो, वो क्या करता है, वो जो एक सेल के दूसरे सेल के बीच में intercellular, intercellular, intercellular junction formation का काम करता है। जंक्शन, जंक्शन फॉर्मेशन, फॉर्मेशन काम करता है। एक्चुअली जो एक सेल होती है ना वो दूसरे सेल से बात करती है, एक सेल जो है दूसरे सेल से बात करती है और एक सेल जो है दूसरे सेल से बात करती है, और ये जो इनके बीच में जो जंक्शन का फॉर्मेशन होता है वो भी ये आके फ्यूज़ हो, होती हैं, जो सेल्स आपकी फ्यूज़ होती हैं वो लिपिड मेम्ब्रेन का जो है इसमें जो है वो लिपिड मेम्ब्रेन जो है इसमें हेल्प करता है, इंटरसेलुलर जंक्शन का फॉर्मेशन करता है। उसके बाद जो अब इंपॉर्टेंट जो एक आता है, जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो डिस्कस करने जा रहा हूं मैं, वो है आपका ट्रांसपोर्ट सिस्टम। ट्रांसपोर्ट, ट्रांसपोर्ट। अब जो हम बात करेंगे कि कैसे एक मॉलिक्यूल जो है वो दूसरे मॉलिक्यूल को कैसे ट्रांसपोर्ट होता है, ठीक है, ट्रांसपोर्ट सिस्टम। इससे क्वेश्चन बहुत आते हैं, इसी से आता है ट्रांसपोर्ट। ट्रांसपोर्ट जो है हम लोग ट्रांसपोर्ट के बारे में बात करेंगे। ट्रांसपोर्ट, ट्रांसपोर्ट, ट्रांसपोर्ट हमने बताया था कि ट्रांसपोर्ट जो है वो बेसिकली जो है ट्रांसपोर्ट सिस्टम, ट्रांसपोर्ट सिस्टम को अगर पढ़ना हो तो उसको, उसके लिए सबसे पहले आप तो लिपिड बाइलेयर की स्ट्रक्चर बनाएंगे, लिपिड बाइलेयर। तो अगर ट्रांसपोर्ट को सपोज करिए ये आपका लिपिड बाइलेयर है, लिपिड बाइलेयर है, ये लिपिड बाई लेयर है आपकी। होता क्या कि जो आपके कुछ ऐसे मॉलिक्यूल हैं जैसे ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन है, ठीक है, ऑक्सीजन है, या सेल के अंदर से कार्बन डाइऑक्साइड है, ठीक है, कार्बन डाइऑक्साइड, ये रीडली आसानी से जो है ये कार्बन डाइऑक्साइड इस मेम्ब्रेन को पार करके बाहर चला जाता है। और ऑक्सीजन जो है ये लिपिड में डिजॉल्व है, लिपिड में डिजॉल्व है, ठीक है, लिपिड में डिजॉल्व है, ये कार्बन डाइऑक्साइड, ये ऑक्सीजन, ये लिपिड में डिजॉल्व है और ये क्या स्मॉल मॉलिक्यूल है, स्मॉल मॉलिक्यूल्स हैं, लो मॉलिक्यूलर वेट के भी हैं, स्मॉल मॉलिक्यूल्स हैं या low molecular weight, low molecular weight. तो ये आसानी से चले आते हैं, ये आसानी से चले आते हैं, जिसकी वजह से इसको हम लोग बोलते हैं simple diffusion, simple diffusion, simple diffusion, diffusion क्या बोलते हैं, सिंपल डिफ्यूजन। और ये simple diffusion actually higher concentration से ऑक्सीजन बाहर ज़्यादा होता है कार्बन, और lower concentration, lower concentration, so concentration gradient के हिसाब से, और ये सॉल्युबल भी है, तो जब ये सॉल्युबल है वो जो है आसानी से चला आता है। वैसे ही आप देखेंगे कि, अ, जो आपका वो होता है डिफ्यूजन होता है वाटर का, वाटर का वो भी जो है, वाटर भी जो है ऑस्मोसिस, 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 और ये वाटर है आपका, ये अंदर से अंदर चला आता है वाटर, क्योंकि कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट बाहर ज़्यादा है और ये कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट अंदर कम है। So it passes through from high concentration to lower concentration, जिसको हम लोग बोलते हैं ऑस्मोसिस। क्या बोलते हैं? ऑस्मोसिस, ऑस्मोसिस, ऑस्मोसिस बोलते हैं, ठीक है। इसके अंदर जो है ये जो, ये जो मॉलिक्यूल है ये बड़ी रीडली जो है वो आपको जो है, अ, बाहर से अंदर जो है आसानी से चले आते हैं with the help of simple diffusion, और जो वाटर आता है with the help of that is called osmosis, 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 ठीक है, ऑस्मोसिस।
अब इसमें सपोज करिए जो है कोई हायर मॉलिक्यूल हो, जैसे ग्लूकोज हो, उसका वो मॉलिक्यूल बड़ा है, ग्लूकोज मॉलिक्यूल जो है वो काफ़ी बड़ा है, ग्लूकोज मॉलिक्यूल, ठीक है, ग्लूकोज मॉलिक्यूल, ग्लूकोज मॉलिक्यूल या कोई पोलर कंपाउंड हो, कोई चार्ज मॉलिक्यूल हो, पोलर हो, चार्ज मॉलिक्यूल हो, चार्ज मॉलिक्यूल हो, ठीक है, चार्ज मॉलिक्यूल हो, वो कैसे आएंगे? तो दोस्तों उसके लिए जो है ना हमने बताया था कि इसके अंदर क्या है बनाया गया है, कैरियर प्रोटीन। क्या बनाया गया है, हमने बताया था कैरियर प्रोटीन। कैरियर प्रोटीन जो है वो इसको, इसको जो है इस कैरियर प्रोटीन जो है ये इसको लेगा, ये कैरियर प्रोटीन लेगा इसको, ठीक है, ये कैरियर प्रोटीन लेगा और फिर ये कैरियर प्रोटीन जो है इसको अंदर की तरफ वो डाल देगा, अंदर की तरफ वो जो है इसको ले लेगा, अंदर की तरफ, अंदर की तरफ ले लेगा ये कैरियर प्रोटीन, और ये यहाँ से जो है फिर लेके और फिर इनको जो है ये लेके, ये लेके फिर इधर की तरफ से इसको उल्टा उलट देगा और फिर ये एक तरह से अंदर जो है ग्लूकोज जो है और या ग्लूकोज एंड ये आयनिक जो है ग्लूकोज, ग्लूकोज और ये सोडियम पोटेशियम जो है वो अंदर आ जाता है, ठीक है। जो आयंस होते हैं वो आयंस अगर है कोई पोलर मॉलिक्यूल है एग्जाम्पल के तौर पे या ग्लूकोज है वो अंदर की तरफ चले आते हैं। तो ये, ये जो कैरियर प्रोटीन है, ये जो कैरियर प्रोटीन है, ये कैरियर प्रोटीन, ये कैरियर प्रोटीन जो है, कैरियर प्रोटीन, कैरियर प्रोटीन है ये जो मेम्ब्रेन के जो है अंदर धंसा हुआ है, वो ये मॉलिक्यूल जो है ट्रांसफर हो रहा है अंदर, लेकिन किसके जरिए ट्रांसफर हो रहा है? एक प्रोटीन के जरिए। तो प्रोटीन इसको हेल्प कर रहा है, तो इसको हम लोग बोलते हैं facilitated, facilitated diffusion, facilitated diffusion. क्या बोलते हैं? Facilitated diffusion, simple diffusion, osmosis and facilitated diffusion. क्या बोलते हैं इसको? फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन बोला जाता है, ठीक है। अगर, अगर कोई आयन ये इसको, ये आयन इसको नहीं, इसको एक मिनट, ये जो है ग्लूकोज मॉलिक्यूल बड़ा हो या कोई और कंपाउंड हो वो, लेकिन अगर सपोज करिए ये फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन है, लेकिन सपोज करिए कि कोई कैरियर प्रोटीन जो है, कैरियर प्रोटीन, इसको मैं अलग बना देता हूँ, कोई कैरियर प्रोटीन जो है, कैरियर प्रोटीन, कैरियर प्रोटीन जो है, कोई कैरियर प्रोटीन है आपका, ठीक है, कोई आपका कैरियर प्रोटीन है, इन द सेंस जो है आपको थ्रू द थ्रू मेम्ब्रेन कोई कैरियर प्रोटीन है आपका, ये सोचिए कैरियर प्रोटीन है, ठीक है, ये प्रोटीन जो है, ये कैरियर प्रोटीन, ठीक है, ये कैरियर प्रोटीन जो है आपका, आपका आयंस, आयंस जो है, आयंस हुए वो अंदर की तरफ आते हैं, आयंस पोटेशियम कोई भी आयंस है वो अंदर की तरफ आते हैं, और लेकिन ये आ कैसे पाते हैं, जिसमें एटीपी का जो है खर्चा हो, एटीपी जो है एडीपी प्लस इनऑर्गेनिक फॉस्फेट, जिसमें एनर्जी लगे, तो इस तरह के ट्रांसपोर्ट को, इस तरह के ट्रांसपोर्ट को क्या बोलते हैं, ACTIVE TRANSPORT. क्या बोलते हैं, ACTIVE TRANSPORT. क्या बोलते हैं, ACTIVE TRANSPORT. क्या बोलते हैं, ACTIVE TRANSPORT बोलते हैं। इसको क्या बोलते हैं, ACTIVE TRANSPORT. बहुत ही आसान है, अगर एटीपी का खर्चा हो रहा है तो ACTIVE TRANSPORT, बाकी सिर्फ प्रोटीन का इन्वॉल्वमेंट हो रहा है तो वो खाली फैसिलिटेट कर रहा है, डिफ्यूजन में हेल्प कर रहा है, कैरियर प्रोटीन के जरिए हेल्प कर रहा है, ठीक है। जैसे ग्लूकोज बड़ा मॉलिक्यूल है या कोई और प्रोटीन हो उसको हेल्प कर रहा है। लेकिन अगर सिंपल डिफ्यूजन हो रहा है, लिपिड से पास हो रहा है, लिपिड सॉल्युबल है, छोटा मॉलिक्यूल है, तो उसको सिंपल डिफ्यूजन कहेंगे, ऑस्मोसिस कहेंगे। तो इसीलिए जो है इसमें क्या होता है, इसमें क्या होता है दोस्तों कि ये जो है आपका बड़ा सीधा सा कॉन्सेप्ट है कि आपका ये simple diffusion, simple diffusion, diffusion, ठीक है, या आपका ऑस्मोसिस, ऑस्मोसिस, या तीसरा जो है facilitated diffusion, facilitated, facilitated diffusion, facilitated diffusion, facilitated diffusion जो है ये आपका जो है ये कहलाता है, ये PASSIVE TRANSPORT है। ये क्या है, ये आपका जो है वो है passive transport, passive, passive transport, passive transport है, PASSIVE TRANSPORT, transport, transport में PASSIVE TRANSPORT. लेकिन जिसमें जो है आपका एनर्जी का यूटिलाइजेशन हो, एनर्जी, एनर्जी जो है एटीपी जो है वो इस्तेमाल हो रही है एटीपी, तो उस तरह के ट्रांसपोर्ट को हम लोग कहते हैं ACTIVE TRANSPORT। ACTIVE TRANSPORT वो सिंपल फैसिलिटेटेड नहीं है, वो फैसिलिटेटेड के ज़रिए जो है इसमें एनर्जी का यूज़ हो रहा है, तो वो हम लोग कहते हैं, इसको हम लोग बोलते हैं ACTIVE TRANSPORT। जिसमें कि सबसे बेस्ट एग्जाम्पल मैं आपको बताऊं, यहाँ पे जो ACTIVE TRANSPORT का है वो मैं आपको बताता हूँ, वो है सोडियम पोटेशियम एटीपेज। क्या है, sodium potassium ATPase pump, pump, sodium ATPase pump, pump, sodium ATPase pump. क्या है वो, वो क्या है concept sodium ATPase pump? Actually एक्चुअली जो पंप है ना, ये पंप, ये जो पंप है, ये पंप, मैं, ये जो पंप बड़ा कमाल का पंप है, ये, ये कमाल का पंप है। ये जो पंप है इसको मॉलिक्यूलर मोटर भी कहेंगे। ये जो पंप है वो क्या करता है, यहाँ पे इसके जो है, यहाँ पे आपको बताऊं, पॉकेट जो है तीन पॉकेट होती है यहाँ पे, तीन पॉकेट यहाँ, ठीक है, और दोस्तों दो पॉकेट यहाँ, दो पॉकेट यहाँ, दो पॉकेट यहाँ। ये क्या करता है, यहाँ पे, यहाँ पे बाइंड करता है सोडियम, सोडियम, ठीक है, ये बाइंड करता है सोडियम और ये बाइंड करता है सोडियम। यहाँ पे बाइंड होता है पोटेशियम, यहाँ पे बाइंड होता है पोटेशियम, ये बाइंड होता है पोटेशियम। एक्चुअली क्या है ना कि सोडियम का कंसंट्रेशन बाहर ज़्यादा होता है, पोटेशियम का कंसंट्रेशन अंदर ज़्यादा होता है। अब इसको सोडियम उठा के फेंकना है बाहर, बाहर फेंकना है, और पोटेशियम अंदर फेंकना है, लेकिन वो किसके जरिए फेंकना, against concentration gradient, against, against concentration gradient, gradient, against concentration gradient. ये जो मॉलिक्यूलर मोटर है, अब सोडियम का कंसंट्रेशन बाहर ज़्यादा है और बाहर ही नहीं फेंकना है, पोटेशियम का कंसंट्रेशन अंदर ज़्यादा है लेकिन पोटेशियम अंदर डालना है, डालना है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे मैं आपको बताऊं, इस जगह पे एक पॉकेट होता है जो, जो एटीपी को जो है, एटीपी पॉकेट एनर्जी वाला एटीपी को कन्वर्ट कर देता है एडीपी प्लस पीआई इनऑर्गेनिक फॉस्फेट। अब ये जो होता है ना, इससे एनर्जी रिलीज होती है, एनर्जी, एनर्जी रिलीज होती है। जब ये एनर्जी रिलीज होती है ना, तो ये मोटर घूम जाता है। क्या हो जाता है, ये मोटर जो है ना, ये मोटर घूम जाता है, ये मोटर घूम जाता है। अब ये जो मोटर घूम जाता है, ये मोटर जो है घूम जाता है, मोटर, ये मोटर घूम जाता है। अब ये जब मोटर घूम जाएगा तो ये जो है मोटर जो है, ये मॉलिक्यूलर मोटर जो है जब घूम जाएगा तो आप देखेंगे कि अंदर की तरफ जो है आपका सोडियम चला जाता है और बाहर की तरफ जो है आपका पोटेशियम चला जाएगा। इस तरह से जो है ना, ये सोडियम पोटेशियम जो है हर वक्त हर सेल में मौजूद है। और ये, अ, सॉरी, अ, पोटेशियम अंदर, पोटेशियम अंदर, पोटेशियम अंदर और सोडियम बाहर, सोडियम बाहर, सोडियम बाहर। तो ये मॉलिक्यूलर जो मोटर है ना अगेंस्ट कंसंट्रेशन ग्रेडियंट, ये ACTIVE TRANSPORT का बेस्ट एग्जांपल है, सोडियम पोटेशियम एटीपेस पंप। और ये जो मोटर है, ये जो मोटर, इसी को, यही पंप है sodium potassium ATPase pump, sodium potassium एटीपीज जिसमें जो है एनर्जी का यूज हो, एटीपेस पंप, एटीपेस पंप इसको कहलाता है, एटीपेस पंप। तो ट्रांसपोर्ट जो है ना जनरली दो तरह के होते हैं, passive transport and active transport. Passive transport में एटीपी का नहीं यूटिलाइजेशन है, no ATP, and active transport में एटीपी डिपेंडेंट होता है, बगैर एटीपी का ये ट्रांसपोर्ट सिस्टम नहीं हो सकता है। तो ये है हमारा जो है ट्रांसपोर्ट सिस्टम। अब इस ट्रांसपोर्ट सिस्टम में आखिरी हम लोग पढ़ेंगे वेस्कुलर ट्रांसपोर्ट सिस्टम, जिसको हम बोलते हैं बल्क ट्रांसपोर्ट पढ़ेंगे वो vesicular, vesicular, vesicular transport system, vesicular transport, vesicular transport, transport या वेजिकुलर को आप बोल सकते हैं, इसको, इसको आप बोल सकते हैं वेजिकुलर को बल्क भी, बल्क में, bulk, bulk transport system, bulk transport system. Bulk का मतलब ये हुआ, वेजिकुलर का मतलब ये हुआ कि अगर सपोज करिए ये सेल है, सेल है और इसको ढेर सारे मॉलिक्यूल जो है अंदर से बाहर और बाहर से अंदर लाते हैं, तो वो सारे मॉलिक्यूल जो है ना एक बैग में पैक हो जाते हैं, एक पैकेज। सपोज करिए इसको बोलते हैं वेसिक, वेजिकुलर, वेजिकुलर, और इसमें वो सारे मॉलिक्यूल को पैकिंग कर लेता है, ढेर सारे को पैकिंग कर लेता है, पैकिंग कर लेता है, और इसको फिर अंदर से बाहर और या बाहर से अंदर लाना हो तो, लेकिन ये मेम्ब्रेन के ज़रिए फ्यूज़ करके ही बाहर से अंदर आता है, तो इसको हम लोग बोलते हैं वेजिकुलर। वेसिकुलर जो है टाइप का ट्रांसपोर्ट है, वेस्कुलर टाइप का ये ट्रांसपोर्ट है। अब इसमें क्या है वेस्कुलर टाइप का ट्रांसपोर्ट में, इसमें जो वेसिकुलर में हम लोग जो है दो पढ़ेंगे, एक है ENDOCYTOSIS, सबसे इंपॉर्टेंट इंडो वेजिकुलर या बल्क ट्रांसपोर्ट में क्या होता है, बल्क में ट्रांसपोर्ट में होता है दो, ENDOCYTOSIS, इंडो, ENDOCYTOSIS, साइटोसिस, ठीक है, एंड दूसरा क्या, EXOCYTOSIS, एक्सो, EXOCYTOSIS, EXOCYTOSIS. अब देखिए इसके नाम से ही पता चल रहा है कि इंडो का मतलब क्या है। इंडो, इंडो का मतलब ये है कि अगर सेल को जो है, ये सेल है और इस मॉलिक्यूल को इसको अगर जो है ये सपोज करिए ये मॉलिक्यूल स्टार है, ये इसको अंदर लेना हो, अंदर लेना within the cell, within the cell, within the cell, within the cell, within the cell अंदर लाना हो, इस मॉलिक्यूल को सेल को अंदर लेना हो, ठीक है, अंदर लेना हो इसको, तो इसको अंदर लेना है तो इसको हम लोग बोलते हैं ENDOCYTOSIS. ENDOCYTOSIS, अंदर, इंडो, विद इन द सेल लेना है, ठीक है, इसको क्या बोलते हैं, ENDOCYTOSIS बोलते हैं। EXOCYTOSIS, EXOCYTOSIS, EXOCYTOSIS जो है आपका EXOCYTOSIS, ये एक्चुअली यहाँ पे क्या करना है, इस मॉलिक्यूल को, इसको सपोज करिए, सपोज करिए इसको जो है, इसको हम लोग को जो है बाहर की तरफ ले जाना है, बाहर की तरफ, EXOCYTOSIS, यानी कि हम क्या कर रहे हैं, उल्टी कर रहे हैं, वोमिट कर रहे हैं, वोमिट क्या कर रहे हैं, वोमिट, वो वोमिट कर रहे हैं, एक्सो बाहर की तरफ निकालना, सेल है मतलब सेल वोमिटिंग, सेल को वोमिट करना, सेल वोमिटिंग, सेल वोमिटिंग नहीं होता है आदमी, सेल वोमिटिंग या ई फे, ई फैजी या ई फैजी, ई फैजी, ठीक है, ई फैजी। तो ये बड़ा आसान है कि अंदर को लेना विद ENDOCYTOSIS, बाहर की तरफ किसी को फेंकना EXOCYTOSIS, ये विद इन द सेल, ये एक्चुअली जो है ना सेल लेता है, सेल ईटिंग है, खाता है, और ये सेल वोमिट करता है, बाहर की तरफ निकालता है, नाम से ही पता चल रहा है, तो इसको बोलते हैं EXOCYTOSIS. क्या बोलते हैं, EXOCYTOSIS. अब जो ENDOCYTOSIS है, ENDOCYTOSIS, ENDOCYTOSIS जो है, इंडो, इंडो में ये इंडो दो तरह के होते हैं, ENDOCYTOSIS, ENDOCYTOSIS, ENDOCYTOSIS दो तरह के, इसमें दो तरह में क्या आ जाता है आपका, हम्म, ENDOCYTOSIS में दो तरह क्या आता है, pinocytosis, pino, pinocytosis, pinocytosis and phagocytosis, phago, phagocytosis, phagocytosis. Pino का मतलब पता है क्या होता है, ये एक प्रोसेस है जिसमें ड्रिंकिंग प्रोसेस है, ड्रिंकिंग, सेल जो है कोई चीज पीता है, ड्रिंकिंग प्रोसेस है, प्रोसेस है। और ये क्या है, ईटिंग प्रोसेस है, क्या है, cell eating process, cell eating प्रोसेस है। इसका मतलब ये है कि फैगो मतलब खाना, पिन्नो मतलब ड्रिंक करना, ड्रिंक करना, ठीक है। ये आखिर है क्या कॉन्सेप्ट, देखिए इसको समझिए आप, इसको आप समझिए कि होता क्या है कि ये आपका जो है ये सेल है, ठीक है, ये सेल है, ये सेल है, ये सेल को अब जो है कोई चीज़, कोई चीज़ पीना है, कोई चीज़ यहाँ पे पीना है, ड्रिंक करना है, लेता है वो कोई पार्टिकल छोटे छोटे जो है वो इसको लेना है, इसको ड्रिंक करना है, ठीक है। तो ये क्या करेगा, धीरे धीरे जो है पहले ये अंदर की तरफ लेगा, फिर ये जो है अंदर की तरफ जो है इन्वेजिनेट हो जाएगा, ऐसे अंदर की तरफ इन्वेजिनेट हो जाएगा, ये देखिए आप डायग्राम हो जाएगा। उसके बाद जो है ये इसको कंप्लीटली जो है कंप्लीटली इसको फिर अंदर ले लेगा और ये मेम्ब्रेन ऐसे हो जाएगी, और ये जो है इसने जो है ढेर सारे पानी पी लिया, ड्रिंक कर लिया, फ्लूइड मटेरियल जो है, फ्लूइड मटेरियल इसको पी लिया, ठीक है, सेल ड्रिंकिंग, पिन्नोसोम, तो इसको क्या हम लोग और बोलते हैं, पिन्नोसोम, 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 पिन्नोसोम। देखा ये लिया ड्रिंक करना, ये मेम्ब्रेन है, मेम्ब्रेन के अंदर मेम्ब्रेन इन्वेजिनेट हो गई, अंदर की तरफ धंस गई, और फिर ये जो पिंच ऑफ हो गया, ये यहाँ से निकल गया, कट ऑफ हो गया, और फिर मेम्ब्रेन चूंकि मोबाइल होता है लेटरल मूवमेंट से, ये अपने आप को सील कर लेता है। तो इसीलिए तो इसकी सबसे अच्छी प्रॉपर्टी क्या है कि मेम्ब्रेन जो होता है वो फ्लूइड होता है, वो इसको फिर से जो है रीसील कर लेता है, अपने मेम्ब्रेन को रीसील कर लेता है because of lateral movement, that is called fluidity, that is called fluidity. तो यहाँ पे तो ये पानी पी लेता है। सेल ईटिंग प्रोसेस क्या है दोस्तों? सेल ईटिंग प्रोसेस ये है कि जो आपने देखा होगा कि अगर सेल में, सेल में सेल मैक्रोफाजेस, मैक्रोफाजेस होते हैं हमारे अंदर, मैक्रोफाजेस। सपोज करिए कि यहाँ पे आपका जो है, सपोज करिए ये मैक्रोफाज है, ये आपका ये मैक्रोफाज है, ठीक है, ये मैक्रोफाज है आपका, ठीक है, मैक्रोफाज है। यहाँ पे बैक्टीरिया आया, बैक्टीरिया आया, ठीक है, यहाँ पे बैक्टीरिया आया, ठीक है, या कोई और पार्टिकल आया बैक्टीरिया, तो ये क्या करता है, यहाँ पे, यहाँ पे ये इसको जो है खाता है ऐसे, इसको जो है ऐसे ऐसे करके इसको ये खाएगा, ठीक है, ये खाएगा। फिर उसके बाद जो है इसको अंदर की तरफ, फिर जो है इसको अंदर की तरफ जो है ले लेगा, इसको अंदर की तरफ जो है ऐसे लेके और फिर इसको जो है ना अंदर की तरफ निकाल देगा, इसको अंदर की तरफ निकाल देगा, अंदर की तरफ निकाल, निकाल देगा। तो इसका बिहेवियर क्या है, इसका ईटिंग बिहेवियर है, ठीक है, जिसको हम लोग बोलते हैं phagosome, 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 phago, phagosome फैगोसोम बोलते हैं, जो कि फूड वैक्यूल, एक तरह से फूड वैक्यूल का फॉर्मेशन, फूड वैक्यूल का फॉर्मेशन करता है, फूड वैक्यूल का फॉर्मेशन करता है। तो बल्क ट्रांसपोर्ट, बल्क में, ठीक है, दो तरह के ENDOCYTOSIS, अगर कोई चीज बाहर से अंदर लिया जाए विद इन द सेल तो ENDOCYTOSIS, अगर उल्टी कर दिया जाए, बाहर वोमिट कर दिया जाए, ईफेजी, EXOCYTOSIS, एक्सो का मतलब बाहर की तरफ जो है वो कर देना। पाइनोस, ENDOCYTOSIS दो तरह का, पाइनो अगर वाटर ड्रिंकिंग लिक्विड मटेरियल लेता है, ठीक है, तो पाइनोसोम इस तरह से रिसील हो जाता है। PHAGOCYTOSIS, फेगोसाइटोइज करता है अगर मैक्रोफाज या कोई बैक्टीरिया वगैरह या कोई फूड पार्टिकल है या कोई डेब्रीज है या कोई सेल डेथ है, ठीक है, यहाँ पे कोई फूड पार्टिकल हो, फूड पार्टिकल हो, फूड पार्टिकल हो, ठीक है, या सेल डेथ हो, सेल डेथ हो, सेल डेथ हो, या कोई डेब्रीज हो, डेब्रीज हो, कोई एक्सटर्नल जो है, एक्सटर्नल क्या बोलते हैं आपका, कोई एक्सटर्नल पार्टिकल हो आपको, ठीक है, तो ये मैक्रोफाज इसका सबसे बेस्ट एग्जांपल है, मैक्रोफाज जो फैगोसाइटोस करता है। मैक्रोफाज जो है इम्यून सेल का जो है डिफेंस सिस्टम का है, मैक्रोफाज जो PHAGOCYTOSIS करता है, सेल ईटिंग प्रोसेस, तो यहाँ पे सेल को वो खा लेता है। तो दोस्तों ये हमने PLASMA MEMBRANE का जो है सारा वो कवर कर लिया है। अब हम लोग लास्ट में सेल वॉल के बारे में जानेंगे, और आप लोग प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें।